नमस्कार दोस्तों सोगत है आपका इस्टेडी फॉर सिविल सर्विसेज में फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरन सब्सक्राइब कर लिए और और नोटिफिकेशन को जरूर ओन कर लेना हमारा फ्री वाला टेलिग्राम यह वालोगर जरूर से जरूर जोइन कर लीजेगा तेस्ट को ध्यान से अट्रम करिये और बताएं कितना स्कूर आपने किया है कितने सही किया है तोटल कोई से सबी लोग अपना अपना इसको जरूर करिए इस वीडियो में हम गवर करने वाले हैं BPSC के लिए एक फुल लेंथ मॉक टेस्ट जो प्रिलिम्स एक्जाम के लिए बहुत ही हैटफल होगा यह टेस्ट होगा हमारा बाइलिंग्वल यानि कि दोनों ही लांगविजस में होगा इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ब इसके साथ अगर आप चाहिए तो हमसे टेलिग्राम के माधियम से भी जुर सकते हैं इससे जुड़ने के लिए आपको टेलिग्राम पर सर्च करना होगा स्टाइइ फॉर सिविल सर्विसस और इसको तुरन ठोइन कर लिए ताकि चानल से रिलेटेट जितने भी अपडेट् आइए तो अब स्टार्ट करते हैं हम अपनी टेस्ट के साथ देखें हमारा पहला क्वेशन है कि कोन का नी मनीपुरी और नेपाली जो लांग्विजिस हैं इनको इंक्ल्यूट किया गया था एट स्केडियूल में तो वो कौन सा अमेंडमेंट अक्ट था जिसके दुआरा सेवेंटाइट या गया था सेवेटी सेकंड्ड था नाइन टी सीक्स था या इन में से कोई भी नहीं किसे रामरा प्कोन्सन से अमेंड्मेंटन अ ऑGS नाइंटी औरा नाक्ट के साथ आपको यह ज़िंग इन यह यहां पर दो दिए हुए हैं 2022 तो कन्फूंस करने के लिए इसमें हमें बताना है कौन सा correct नहीं है यह हमें दिये हुए portfolios जो first cabinet बनी थी free India की उससे related portfolios है तो पहला दिया हुआ है जग जीवन राम का इनका portfolio बताया गया है labor दूसरा है सरदार बलदेव सिंग का defense और जॉन मतही का बताया गया है commerce और रफी एहमत किद्वाई का बताया ग मतही थे इनका railways and transport था ठीक है यहां पर first cabinet की बात हो रही है इंडियो 1947 में बनी थी और commerce किसका हो जाएगा यह हो जाएगा CH भाबा का तो यह सारे important जो portfolios है उनको थोड़ा याद कर लीज़ेगा next question देखते हैं इसमें पूछा गया है वह कौन सा देश है कौन सी country है जिसमें अलिखित सम्मिधान यानि की unwritten constitution है तो इंडिया में तो written constitution है आपको पता है फिर अमेरिका ब्रिटिश रशिया तो इसमें हमारा क्या आंसर हो जाएगा ब्रिटिश लिखा हुआ है यह ब्रिटिश लिखा हुआ है आपर ब्रिटिश होना चाहिए option C correct हो जाएगा then आगे बढ़ते हैं इसमें बात की गई है कि allocation of seats in राज्यसभा जो राज्यों और केंद्र शासत प्रदेशों के लिए राज्यसभा में seatों का आवंटन होता है यह सम्मिधान की किस अनुसूची में आता है तो यह कौन सी schedule में आता है 6th, 3rd, 4th या 2nd schedule तो यह आता है 4th schedule में यानि की 4th अनुसूची में option C correct हो जाएगा then इस question को देखते हैं इसमें कहा गया है कि वो कौन सी country है जहां पर dual citizenship का provision नहीं है का provision है ठीक है का प्रावधान है पूचा गया है तो इंडिया में क्या dual citizenship है इंडिया में नहीं है तो यह option हमारे यहां से eliminate हो गया उसके बाद आता है Switzerland, Australia और Canada और यहां पर एक confusing जो सबसे साथ option है वो है none of the above या more than one of the above तो आपको अगर पता हो तो भारत यानि की इंडिया और Canada में है single citizenship और Switzerland और Australia में है dual citizenship और इसके साथ अमेरिका में तो आपको जहां तक पता होना चाहिए कि वहां पर भी dual citizenship है तो यह तीन major countries है इनके नाम सम्याद कर लीज़े रहें यहां पर option हमारा correct option number E हो जाएगा फिर है कि कौन सा हमें बताना है इन में से constitutional assembly जो थी उसके उपाध्यक्ष यानि की vice president कौन थे किसको elect किया गया था as the vice president of constituent assembly तो options देख लेते हैं राजेंद्र प्रसाथ, VT कृष्णवाचारी, HC मुकरजी या भ क्योंकि यहां पर एक से अधेक option correct हो जाएंगे, VT कृष्णमाचारी और HC मुकरजी इन दोनों को ही elect किया गया था as the vice president, फिर question है कि Nagaland जो state है यह कब established हुई थी, देखिए जितने भी states established हुए हैं इंडिया में उनको आपको पूरा सही पता होना चाहिए कौन सा state कब established हुआ हमारा option number D क्योंकि 1963 में आगला established हुआ था, then आगे बात की गई है कि यह जो fundamental right of freedom of speech and expression है, इसके अंतरगत कौन सा नहीं सम्मेलत है, कौन सा अधिकार नहीं आता है, तो पहला अधिकार दिया हुआ है, freedom of commercial advertisement, यानि कि जो वारिजिक विद्यापन है, इसकी स्वत अंतरता, freedom to die, freedom of peace, freedom of the press, तो क्या यहां पर answer हो जाएगा हमारा option B हो जाएगा, देखिए हमको यह article जो है कि मरने की स्वतंतरता नहीं देता है, यानि हमारे पास यह freedom नहीं है कि हम जब चाहें मर सकें, ठीक है, इसलिए जो लोग suicide कर लेते हैं, उनके उपर case से लाया जाता है, right, then next question देख तो प्राइम मिनिस्टर को राज की जाहाज का कप्तान यानि की the captain of the ship of the states, ऐसा कहा जाता है, यह किस ने कहा था basically, तो मुन्रो ने कहा था, मॉर्ले ने कहा था, ग्रेंविल ओस्टिन या विंस्टिन चर्चिल, तो यहां पर correct option हो जाएगा, मुन्रो यानि की option A, तो यह Autonomy to Punjab on the model of Jammu Kashmir, यानि की Jammu Kashmir के प्रती रूप पर Punjab को अधिक स्वाय था, फिर भारत के लिए राश्पति मूलक शासन की उप्युकता, यानि की suitability of the presidential form of government for India, उसके बाद मौलिक अधिकारों के तुलना में, जो DPSPs हैं उनको अग्रता, और उसके बाद चौथा दिया तो यहां पर जिसने उसने स्वाण सिक समिती ने अपने recommendations दिये थे, इन्होंने consider किया था भारत के लिए जो राश्पति मूलक शासन की उप्युकता, यानि की suitability of the presidential form of government in India, option B correct हो जाएगा, इसको ध्यान रखेगा, next question की तरफ बढ़ते हैं, तो Jacobian Club किसने found किया था, रजीत सिंग ने, टीपू सुल्तार ने, शिताब रोय ने या सेयद गुलाम हुसेन ने, तो यहां पर हमारा correct option हो जाएगा, option B, टीपू सुल्तार ने इसको found किया था, इसकी स्थापना की थी, then cold revolt कब हुआ था, यह कई बार पूछा जा चुका है, यह भी रटने वाला point है, आपक हमारा, ठीक है, कौन सा option हो जाएगा, option number A, 1855-56 में एक बहुत ही important revolt है, जो कई पर exam में पूछा जाता है, वो है, संथाल revolt, ठीक है, तो इसको भी आद रखेगा, और 181931 के बीच में हुआ था, revolt of कच, कच में जो विद्रो हुआ था, वो, then next question पे आते हैं, कहा क्या है, जो त ते भागा movement था Bengal का, इसकी मांग क्या थी, तो इस सबसे important तो point यह है, कि ते भागा movement जो था, यह किस year हुआ था, और यहाँ पर आपको पते चल गया है, यह कहा कहा है, यह Bengal का एक movement था, तो options देख लेते हैं, इनकी मांग पहले देख लेते हैं, फिर मैं आपको बताती हूँ तब तक आप सोचिए किस year हुआ था, तो पहला option देया हुआ है, one third seats in assembly, increase the famine compensation to one third, to improve the condition of women in Bengal, the reduction of the share of the landlords from one half of the crop to one third, तो यहाँ पर इनका जो main मांग थी, वो थी option पर D, ठीक है, जमीनदारों के फसल के हिस्से की कटोर्ती आधे से बढ़ा कर इनको एक तिहाई तर करवाने के इन्होंने मांग की थी, और यह हुआ था 1946 में, तो year याद रखीगा, then next question देखते हैं, फिर बात की गई है कि इनमें से कौन से और जो event है, सबसे बाद में घटत हुआ, तो जो सबसे बाद में अकर हुआ था event हमें सबके years बता होंगे, तब ही हम यह बता पाएंगे, तो सब के years देखते चलते हैं सबसे पहले, तो CR formula कब आया था, CR formula दिया गया था 1944 में, ठीक है, फिर वेवल प्लान दिया था 1945 में, और August offer आया था 1940 में, और Crips mission आया था 1942 में, तो सबसे बाद में पूचा गया है यहाँ पर तो आप समझ कहे होंगे, वेवल प्लान सबसे बाद में जाया है तो option B correct हो जाएगा, फिर है मित्र मेला, इसको किस ने organize किया था, तो इसको organize किया गया था, VD सावर करके द्वारा, option C, then a home revolt जो है, यह 1828 में हुआ था, और इसके leader कौन थे, गोमधर कुमर, तारानात कोष्ट, करम शाह या बुल्ले शाह, तो यहाँ पर हमारा correct answer हो next question है, हमको यह statements consider करनी है, और हमको बताना है, Sadler Commission से related, कौन से statement correct है, तो पहला दिया हुआ है कि जो Sadler Commission था, यह education से related है, second में खा गया है, कि British Government ने appoint किया था, इस commission को, 1917 में, 1917 में, education को improve करने के लिए, और Lord Macaulay को, इसका precedent appoint किया था, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा correct option हो जाएग का one or two, यानि option C correct हो जाएगा, और Lord Macaulay को नहीं appoint किया था, इसका precedent, जो Dr. Amy Sadler थे, यह Vice Chancellor थे, University of Leeds के, और इनहीं को appoint किया था, इसका precedent, और इनहीं के नाम पर इसको Sadler Commission कहा जाता है, then, इसमें हमको देखना है, wrong combination कौन सा है, newspaper और उसके publisher का, यंग इंडिया, महात्मा कांधी दिये हुए है, जो स्वदेश भाहिनी है, यह राम कृष्न पिल्ला है दिये हुए है, then pioneer जो है newspaper, इसके publisher T.M. नायर थी और विरोष चाहत मेहता किसके थे, Bombay Chronicle के, तो हमें बताना है, wrong combination कौन सा है, तो wrong combination है, option number C, क्यूंकि जो the pioneer newspaper था, इसके जो प्रकाशक थे, यानि की publisher, वो George Allen थे, इस question पर आते हैं, मुगल emperor जो अकबर 2 थे, इन्होंने राजा राम मुहनरोय को राजा का title दिया था, और इनको भेजा था, किसी एक शासक की court में, हमें उन्ही का नाम बताना है, जो 1830 में इनको भेजा गया था, तो वो कौन से शासक थे जिनकी court में इनको भेजा गया था, emperor William IV, Elizabeth II, Queen Victoria या prince Philip, Duke, तो इनको भेजा गया था, William IV के समय पर, option A correct हो जाएगा, next question है, कि जो Indian National Congress है, इसका जो first session हुआ था, 28th December 1885 को, और इस अधिवेशन में, इस session में, कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिगा था, कितने उसमें delegates थे, तो 72 delegates थे उसमें, ठीक है, option यहाँ पर हमारा C correct हो जाएगा, फिर next question देया हुआ है, हमें बताना है, इन में से कौन सा moderate leader नहीं थे, देखिए, आपको पता है, दो तरह के थे leaders थे, दो तरह से उनका division किया गया था, या एक moderates थे, और दूसरे थे extremists, तो कौन नहीं थे, moderate leader, यानि कि वो extremist उसम जाएगा, option पर E, क्योंकि यहाँ पर एक से अधिक हैं, जो extremist leaders है, कौन-कौन से वो हो जाएगे, एक तो लाला राजपतर आए, और दूसरे और बिंदो खोष्ट, दोनों ही extremist leaders थे, इसके अलावा, बाल गंगा, तिलक और विपिन चंदरपाल भी इसी category में आएगे, और दिन शाह वा चाह, और जो व्योमेश, चंदरबैनर जी थे, और फिरोश शाह, मैता, दादफाई, नौरो जी, यह लोग आजाएगे, moderated category में, यहाँ पर हमारा option E, correct होगा, फिर question है, रिग बेत का जो थोर्ड मंडल है, इसके रिचाइता कौन थे, वाम देव, विश्वमि चीक है, option B, correct है, देन, हमें बताना है, कि महावीर स्वामी की मृतिव के बाद, जैन जो संग था, इसके फर्स्ट अध्यक्ष यानी की जो फर्स्ट प्रेसिदेंट थे, वो कौन थे, भद्र बाहु, जामाली, सुधर्मन, और तीसरा है, स्थूल भद्र, यहाँ पर English में थ C, सुधर्मन, ठीक है, यह पहले प्रेसिदेंट बने थे, next question आता है, कि हमको बताना है, यह जो monuments दिये गए है, इनकी location से कौन सा करेक्टी मास्ट नहीं है, सही location नहीं बताई गई है, तो पहला दिया हुआ है, रानाभार स्टूप, यह कुशी नगर में बताया गया है, साह देखे, यहां पर हमारा correct answer क्या होगा, इसमें थोड़े options गलत है, हिंदी बाला देखे, यहां पर घोशीता राम मत दिया हुआ है, और यहां पर नाना राम मत दिया हुआ है, इसको अटा दीजेगा, घोशीता राम मत जो है, यह पढ़ता है हमारा कौशाम भी में, ना कि व जो भारत आया था, ठीक है, तो सुंग्यों, फाहीन, इच सिंग और यून सांग, यहां पर आपको पता है, सभी लोग आये थे भारत, option E correct हो जाएगा, फिर next question है, कि इन में से किस dynasty का, जो हमें mention मिलता है, उलेक मिलता है, वो संगम लिटरिचर में में नहीं मिलता है, वो चोल, चेर, पल्लव और पांडे, यहां पर हमारा correct option हो जाएगा पल्लव, पल्लवों का उलेक नहीं मिलता है, हमको संगम लिटरिचर में, वागी चोल, चेर और पांडे का मिलता है, देन, हमको incorrect statement बतानी है, कहा गया है, जो उपवेद है, वो चार है, और वेदांग 5 है, औ मत से पुरान, सबसे पुराना, जो पुरान है, वो है, और जितने पुरान है, वो उनकी संख्या 18 है, तो यहां पर हमको बताना है, incorrect statement कौन सा है, तो जो incorrect statement है, वो है हमारा option number B, देखिए, वेदांग जो है, वो 6 है ना की 5, कौन से 6 है मैं आपको बता देती हूँ, शिक्षा और उसके जो रिसेर्चर बताए गए है, वो बताए गए है, एसार राउ, देन बनावली के आरेस विष्ट, चनहूदरो के जोर्ज टेल्स और काली बंगन के अमलानन गोश, तो option number C, जो है यह गलत है, क्योंकि चनहूदरो के जो खोजकार थे, वो कौन थे, वो थे RC मजू गुमदार, तो यह option यहां पर हमारा correctly match नहीं है, फिर दिया हुआ है, जो जैन धर्म है, इसको अन्य नामों से भी जाना जाता है, वो कौन सा नाम है, पहला दिया हुआ है, कुरूचक, यापनिय, शुवेतपट और निरग्रंत, तो यहां हमारा correct option हो जाएगा, option number C, sorry, option number C नहीं, option E correct हो जाएगा, क्योंकि यहां पर यह सारे ही नामों से जाना जाता है, जैन धर्म को, right, then, इसमें पूचा गया है, कि कौन से animals जो है, वो हर अपन कल्चर की seals में हमें दिखाई परते हैं, तो पहला tiger, deer, sheep और rhinoceros, तो यह सारे ही दिखाई परते हैं, option E correct हो जाएगा Then, फिर बात की गई है, पलव history से related, पूचा गया है, कि इसमें दक्षिना चित्रा क्या है, यानि कि दक्षिना चित्रा के लिए options पढ़ लेते हैं, यह एक, it is an instruction manual for painters, spiritual treaties on पलव practices, compendium of temples, autobiography of a पलव ruler, तो यह क्या हो जाएगा, दक्षिना चित्र, दक्षिना चित्र हो जाए यह एक निरदेश पुस्तिका है, छीक है, महेंद्र वर्मन जो पल्लव रंज के सबसे महानशासकों में एक थे, यह चित्रकला के काफी ज़्यादा शौकीन थे, छीक है, और इन्हों नहीं चित्रकालों के लिए एक निरदेश पुस्तिका को बनाया था, और इसी को कहा गय दक्षिणा चित्र राइट नेक्स्ट क्वेशन की तरफ बढ़ते हैं तब कहा ती नासीरी इसको कंपोस्ट किस ने किया है मिन्हा जो सिराज ने तो यह तो पहले लेर्ण कर लीजिए अगर आपको नहीं पता है अब पूछा गया है इसकी लांगविज क्या है पर्शियन अर इसको इल्तुतमिष ने इस्टाब्रिश किया था मामलुक जो वर्ड है यह पर्शियन लांगविज का है जो फर्स्ट रूलर है डेली सल्टनत के वह को तो बुद्धी नयबक थे और इल्तुतमिष को कंसीडर किया जाता है रियल फाउंडर ओफ डेली सल्टनत तो यहां प इहमदाबाद में जामा मस्जद जो है इसको निर्माण किस ने करवाया था मेहमुद खिल जी ने एहमद शाह मुदफर शाह या जफर खा इसको किया गया था निर्मेद एहमद शाह के समय पर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इन इन में से किस ने अबला बाबा का इब्राहेम निर्मेद लोधी मुदममद आदल शाह या एहमद शाह तो ओप्शन करेक्ट हो जाएगा ओप्शनमबर एप्राहेम तू यानि इब्राहेम दवितिय के पास था अबला बाबा का की वुपाधि ती इसका इसके अत्रेक्त इनको जगत गुरु की उपाधि भी और इब्राहिम 2 ने ही established किया था नौरसपुर नगर, तो यह तो कुछ important points से इंसे related याद रखिएगा, next question की तरफ बढ़ते हैं, हमें बताना है कि बाबर नामा जो है, यह basically तुर्की लाइंग्विश में लिखा गया था, लेकिन इसका English में जो conversion है, translation, वो किस ने किया है, Mrs. Beverage ने, Liden ने, Dara Shikon ने, या Elkin ने, तो किस के दुआरा किया गया है, यह किया गया है, Mrs. Beverage के दुआरा option A correct हो जाएगा, आगे बढ़ते हैं, बात की गए है कि बाबर के चार बेटे थे, चार पुत्र थे और इसमें से कौन उनका पुत्र नहीं था, which one of the following is not his son, तो easy question है, अगर आपको पता ही, जल्दी से पता ही, इसका क्या answer होगा, options यहाँ पर दिये हुए है, हुमायू, असकरी, हिंदल और कमरुद्दीन, तो यहाँ पर D option हमारा incorrect हो जाएगा, क्यूंकि कमरुद्दीन नहीं थे वो, fourth हो जाएगा हमारा हुमायू, असकरी और हिंदल के बाद कामरान, ठीक है, अब हमें बताना है, correct chronological order, शेर शाह की जो भी victories है, उनका correct chronological order क्या होगा, पहला दिया हुआ है, मालवा विज़े, मारवार विज़े, कलिंजर विज़े और राइसेन विज़े, फिर है मालवा पर फिर राइसेन, मारवार, कलिंजर then C option दिया हुआ है मालवा, मारवार, राइसेन, कलिंजर फोर्थ है कलिंजर, मालवा, राइसेन और मारवार तो यहाँ पर आपको अगर years पता होंगे तभी हम इसका correct answer दे पाएंगे यहाँ पर हमारा correct answer जो है ऑप्शन पर B, right क्योंकि सबसे पहले मालवा विजय की गई थी 1542 में then राइसेन विजय की गई थी 1543 में और उसके बाद आता है मारवार और then last में कलिंजर विजय तो कलिंजर में ही जब विजय उन्होंने की थी कि उनका last campaign था और इसी के समय इनकी बृत्यों भी हो गई थी next question देख लेते हैं कहा गया है कि अकबर ने इन में से किस सिख गुरु को 500 भीगा जमीन प्रदान की थी तो अर्जुन देव को की थी रामदास को की थी अंगत को की थी गुरु अंगत को या गुरु तेक बहादुर को तो इनके contemporary rulers अगर आपको पता हैं कौन थे तो आप उससे answer निकाल सकते हैं option है हमारा option B यानि कि गुरु रामदास को प्रोवाइट की गई थी 500 भीगा जमीन फिर आगे बढ़ते हैं अब हमें बताना है वो कौन सी building है monument है जो correctly matched नहीं है तो गोल गुंबत का दिया हुआ है मोहमद आदिल शाह मोती मस्जद औरंग जेब दीनपना शाजहां और जहांगीरी महर अकबर यहां पर हमारा जो इंकरेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा option number c क्योंकि दीनपना जो थी यह शाजहा की समय नहीं हुमायू के समय पर थी और लेनपूल ने कहां भी था कि यह जिन्दगी पर यह लड़क़ाते रहे और लड़क़ाते लड़क़ाते यह मर गए इनकी मृत्य हो गई क्योंकि दीनपना की लाइब्रेडी में गिर गए थे जिसके बाद इनकी मृत्य हो गई थी next question की तिरफ बढ़ते हैं इसमें बात की गई है बिहार की waterfalls की और उनकी districts की और हमें पताना है कौन सा correctly matched नहीं है पहला दिया हुआ हुआ है दुर्गावती रोतास फिर दिया नवाधा और खुवारी दा भागलपुर इसमें से हमारा जो मार्स नहीं है वो हो जाएगा option number D क्योंकि ये खुवारी दा जो है waterfalls ये भागलपुर में नहीं है कहां पर है रोतास में राइट तो इनको लेर्न कर लीजेगा next question है कि कौन सा वालकेनों इनमें से इंडिया में लोकेटिड है तो कोटा पाक्सी मानलोवा नारकॉंडम और फ्यूजियामा इंडिया में जो लोकेटिड है वो है नारकॉंडम और ये कहां पर लोकेटिड है अंडमान और निकोबार में ठीक है और दो बेसिकली है इंडिया में वालकेनों पहला है एक बैरन वालकेनों ये यह काफी active है और यह barren island अंडमान निकोबार में है उसके बाद नार कॉंडम है यह है एक सुसुप्त जो अला मुखी ठीक है और यह active नहीं है यह अंडमान निकोबार के कहां पर located है basically नौर्थ अंडमान में फिर बाकी जो दिये हुए उनको देख लेते हैं कोटा पाक्सी जो वाल केनों है यह एक्विडॉर में मोना लुवा पड़ता है हवाई यूवैसे में फ्यूजियामा पड़ता है जापैन में राइट नेक्स्ट प्रेशन इस मिनी कोई island जो है इसको सेपरेट करती है कौन सा चानल कौन सा चानल के द्वारा यह मालदीव से से सेपरेट होता है तो 10 जिविश में नाइन डिग्री चानल या अप्षिन अप्षिन डिगिरिचानल सेपरेट करता है तो यह 8 दिग्री और 10 दिग्री दोनों important है फिर question आता है कि इन में से कौन सी country है जो ब्रह्मपुत्र रिवर जहां पर जमुना के नाम से जानी जाती है तो इंडिया बांगलादेश नेपाल और भूतान तो वो कौन सा देश है वो है बांगलादेश option बी correct हो जाएगा देन फिर हमको इसमें से लेक पहचानना है वो कौन सा लेक है पहले में दिया कहा गया है कि इस दा हाइस लेक ओफ इंडिया जो सिचुवेटेड है अर्द नदर्न पार्ट और और अधा हाइस ओफ 18,000 फीट रिवर टीस्ता ओरिजिनेट्स फ्रॉम हीर तो वो हमें लेक बतान है वो कौन सा है रूप कुन सस्थम कोट्टा रेनुका या चोलामू तो यहां पर आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन इंबर डी यानि की चोलामू जो है यहीं से यह नदर्न पार्ट और सिक्के में है और यहीं से रिवर टीस्ता ओरिजिनेट होती है रेनुका लेक चूप परता है यह मार्चल प्रदेश की में और यह मार्चल प्रदेश का सबसे बड़ा लेख है रूप कुन परता है उत्तराखड में और सस्थम कोट्टा में एकदम सौथ में यानि की कैरला में राइट फिर इनको देखना है हमको कौन सा पहर जो है वह गरेक्ली मैस नहीं है मा जार्चाथ हिल्स ओडिशा में दाल्मा हिल्स जार्खन में पारसनाथ हिल्स केरला में तो आप समझ कहे होंगे यहां पर आंसर कौन सा इनकारेक्ट हो जाएगा वो है पारसनाथ हिल्स क्योंकि छोटा नाखपुर प्लाटिव में बढ़ते हैं यानि कि जार्खन में ना कि केर बोथ हुई है 2001-2011 के बीच में तो यहां पर पहला हुआ है मधेपुरा किशनगंज कर्टिहार या शिवहार ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा मधेपुरा ऑप्शन बिहार में पहली दी हुई है नागी डाम यानि की नागी बांध उसके बाद बिम बांध और फिर वालमी तो जो नहीं लोकेटर है बिहार में उसमें हमारा करेक्ट अप्शन हो जाएगा बखीरा क्योंकि बखीरा जो है यह आपको पता होगा यह संद कभीर नगर यूपी में यह लोकेटर है तो जो नागी डाम है यह लोकेटर है जमुई बिहार में और बिम्ब बांध यह लोकेटर है मुंगेर बिहार में और वालमी की जो है वाइल लाइफ संचुडी यह लोकेटर है वेस्ट चमपारण बिहार में ठीक है सबके लोकेशन पता होने चाहिए हमको then next question आता है कि what is the typical characteristic of a seasonal reversal of winds तो क्या इसका typical characteristic है seasonal reversal of winds का Mediterranean climate, warm desert climate, monsoon climate या western European climate तो यह हो जाएगा हमारा correct answer option number C monsoon climate, right अगला प्रसुन देख लेते हैं इस question में बात की गई है कि वो कौन सा area है इंडिया में जहां पर सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा rainfall receive की जाती है most receiving of rainfall which of the following areas is not पूछा के हैं वो कौन सा area नहीं है जहां पर सबसे ज़्यादा rainfall प्राप्त नहीं होती है तो यहां पर Eastern हिमाल्यास, Western घाट्स, मेगाले और Eastern घाट्स देखिन मेगाले तो हटा दीजे क्योंकि यहां पर मौसन रा में जहां पर सबसे ज़्यादा rainfall की जाती है और उसके बाद आता है Eastern हिमाल्यास पर यही वाला छेथ हो जाएगा तो यह भी हमारा eliminate हो जाएगा इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा अगर हमको answer नहीं भी पता है तो हम eliminate कर सकते हैं फिर आता है Western घाट्स, Western घाट्स में भी बारिश होती है आपको पता है Southwest मॉंसून दो उठते हैं तो Western घाट्स में पानी गिरता है Eastern घाट्स हिसाब से हमारा eliminate हो रहा है तो option हमारा करेक्ट हो जाएगा option नमबर डी next question देखते हैं अब हमको बताना है कि इन में से कौन सा वो देश है जिसकी जो boundary है जो बॉर्डर है वो West Bengal के साथ नहीं लगा हुआ है तो वो कौन सा देश है देख लेते हैं नेपाल बांगलादेश पूटान या मैयानमार तो अगर आपने माप सही से देखा होगा तो आप स भी नहीं भूले यह हिमालियन रेंजर है हमको इनको सीक्वेंस में लगाना है प्रॉपर फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ तो सबसे टॉप पर आ जाता है हमारा कौन सी माउंटेन आ जाएगी कारा कोरो उसके बादा जाएगा लद्दा और उसके बादा जाएगा जास्कर तो हिंदुस्तान सोशिलिस्ट रिपब्लिक असोशियेशन 1928 राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग 1905 फॉर्वर्ड ब्लॉक 1939 तो यहां पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नुबर सी क्योंकि जो राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग है इसको कब स्टाबलिश किया गया तो यहां पर यह उप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा देखिए अब आपको यह पता चल गया है इसके यह कौन कौन से सही है तो यह जो बाकी तीन हो और्गनाइजेशन से इनके जो में लीडर्स थे जिन्होंने इसको स्टाबलिश किया उनकी नाम बताएगा कॉमेंट करकर बहुत इंपोर्टन है क्योंकि यह पॉइंट आपको पता होना चाहिए इनको किसने किसने इस्टाबलिश किया है तो इसको जरूर कॉमेंट कीजेगा नेक्स्ट क्वेशन देख लेते हैं इसमें बात की गई है कि जो इंडियन नाशनल कॉंगर्स में सूरत स्प्लिट हुआ था तो यह easy question है देख लेते हैं मेले options फिर मैं आपको आंसे बताती हूं नर्मदा तापती साबरमती और माही तो यहां पर हमारा option कौन सा हो जाएगा तापती रिवर यारी की option number B right सूरत कौन सी रिवर बैंक में located है तो सूरत तापती रिवर के किनारे located है इसलिए यह Hong Kong से Canada की यात्रा पर निकला एक जलपोत था और यह जलपोत को किस भारती हैने की राय पर लेकर उस पर 376 यात्रियों को बठाकर Canada के जो बंदरगा था Vancouver में उसकी और प्रस्थान किया था तो यह कामगाता मारू जो incident है उसके बारे में दिया हुआ है हमको बताना है वो कौन से इंडियन था जिसने इसको इनिशियेट किया था तो options दिया हुए है सुहन सिंग भकना फिर दिया हुआ है उसके बाद दिया हुआ है गुर्दित सिंग धैन थर्ड है रास भिहारी बोस और लाला हर दयार तो जो correct option हो जाएगा हमारा वो जाएगा इंडियन काउंसल आक्ट ऑफ 1909 को ही कहा जाता है मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स तो किसने कहा था who said the मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स डिस्ट्रॉइड तो यह statement किसके दवारा दिया गया था सुभास चंद्र बोस के दवारा जबाहर नाल नहरू महात्मा गांधी या बाल य सक्तकि но थे हैं तो जो गांधी जी को महात्मा की जो इपाधि दी थी वो कौन से सत्यागर्यारvelop G के दवारा गांधी जी को महात्मा का टाइटल दे दिया गया था इसतरे आप इसको लarl कर सकते हैं then next question is Hey सवामी सहजानन किस समबंदित छैं किस आजोलन से पहला डिया हुआ है लेबर मुवमेंट of बिहार सैनिक movement of भिहार पीजनिक movement of beharin वायर ट्राइबल movement of विः तो इनका जो association रहा है वह रहा है किसान Shh उनसे यानि की पीजन्ट मुव्मेंट और विहार ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट क्वेशन है कि किसने जलिया वाला बाग जो इंसरिन था मैसेकर था इसको डेलिबरेटली ब्रूटल मर्डर यानि की जान बूच कर की गई क्रूर हत्या कहा था तो महत्मा गांधी के द्वारा कहा गया था C.F. Andrews के द्वारा C.R. Das के द्वारा या फर्सलूल हक के द्वारा तो यह कहा गया था C.F. Andrews के द्वारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा तो कोई अगर अंग्रेज ऐसा कोई स्टेट्मेंट देता है तो बहुत इंपॉर्टन हो जाता है इसको याद रखिएगा नेक्स्ट क्वेशन पर आते हैं अब हमें बताना है वो कौन से लीडर थे उनके बारे में कुछ स्टेट्मेंट्स दिये हुए हैं देख लेते हैं कहा गया है कि इन्होंने स्वतंत्र पार्टी को स्टाब्लिश किया था और यह भारत के सर्वोच नागरिक पुरस्कार जो भारत रतने हैं इसके पहले रिस्टी रिसिपिंट्स में थे और इन्होंने लीड की थी सौल्ट सत्यागरे साउथ इंडिया में लीड किया था तो कौन थे अभी तक आप समझ गए होंगे तीन पॉइंट जिनके बारे में हमको पता चल गए हैं ऑप्शन है सी राजगोपालाचारी गोपाल कृष्न गोखली महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेरू तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा ऑप्शन नमबर ए सी राजगो तो यहां पर उसका मास क्या हो जाएगा ऑप्शन हो जाएगा क्योंकि यह मास नंबर क्या होता है मास नंबर इक्वल्स टू नंबर ओफ प्रोटॉन प्लस नंबर ओफ नूट्रॉन तो बारा प्लस छेज़ अठाड़ा ओप्शन एकरेक्ट हो जाएगा फिर बात की गई है कि इन में से कौन सा एक जिंक ओर नहीं है तो जिंक काइट ग्रेनो यह अकाडमियम का ओर है याद रखियेगा औप्शनी है यहां पर फिर हमें देखना है कौन सा नहीं है तो नूर्टॉन हो जाएगे जेमस चाड़बिक बिल्कुल सभी है तो प्रोटॉन हो जाएंगे जेजे तॉमसे दैने लेक्रॉंस हो जाएंगे गोल्स्टीन, तो correct option कौन सा हो जाएगा, देखें हमको यहाँ पर correct नहीं, incorrect बताना है, तो option D incorrect हो जाएगा, क्योंकि protons की खोच की थी, गोल्स्टीन ने, और electrons है, जेजे थॉंपसन, ये दूनों ही आपस में exchange कर देंगे, तो हमारा correct दूनों ही सही हो जाएगे, यहाँ पर पहल लाकेबल सही है और इनकर पूछा है इसलिए option दी हो जाएगा राइट आगे देखते हैं कहा गया है plum pudding model for an atom was given by तो यह किस ने दिया था निल्स बोर ने जेजे थॉम्सन ने जॉन डाल्टन ने या रदर फोर्ट ने तो इन में से किसके द्वारा दिया गया था option बी करेक्ट हो जाएगा जे जे थॉम्सन नेक्स्ट इस हमें बताना है कौन सा करेक्टली माच नहीं है तो जेंक का रिलेशन ग्याल्बनाइजेशन से है टंग्स्टन का पॉट से यूरेनियम का अटोमिक बॉम से और मेगनेशियम का फायर वर्क से तो जो option हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा बहुत हो जाएगा option बी टंग्स्टन का बर्तनों से संबंद नहीं है टंग्स्टन का उप्यों किसमें होता है इलेक्ट्रिक बल्ब्स में राइट अब इन में से कौन सा एक explosive substance है पहला दिया हुआ हुआ है लिए नाइट्रोटलीन ट्राइन ग्लिसरीन डाइनामाइट राइनाइट्रो फिनॉल तो option एक्रेक्ट हो जाएगा क्योंकि ओल अब दाबब और एक्स्प्लोजफेफ़ अज़ा यूनिट और एक्मोस्फेर क्रेशर का यूनिट अकर पूचा गया है वह हो जाएगा बार Cardiogram, Heart Rate Measuring Instrument, देखिए एक चीज़ आज जाखिएगा, Cardiac Arrest, Cardiac is related to heart, तो Cardiogram, Heart Rate Measuring Instrument यहाँ पर सही हो जाएगा, इस तरह से हम देख सकते हैं, फिर दिया हुआ है GYroscope, यह Speed Measuring Instrument of Moving Sub Objects, यह भी सही है, then दिया हुआ है audiometer instrument for hearing sound तो then दिया हुआ है pyrometer ये दिया हुआ है radiation thermometer यहाँ पर हमारा कौन सा incorrect हो जाएगा audiometer गलत हो जाएगा क्योंकि ये sound intensity measuring instrument है ठीक है ये sound intensity measuring instrument है option C फिर 70th question में आ गया है है इसमें कहा गया है artificial satellite को earth से सूस्पस्टता किसके द्वारा ट्राक किया जा सकता है ज्यानि कि किसके द्वार आर्टिफीशिल साटलाइट can be tracked clearly from the earth तो पलसर रेडार डॉपलर एफेक्ट या सोनार तो इसको डॉपलर एफेक्ट के द्वारा सही से देखा जा सकता है option C वेस्ट यहां में दिखाई नहीं देता है तो यह हम option correct हो जाएगो option D क्योंकि दुबहर के बारा पचे हमको यह दिखाई नहीं पड़ता है राइट क्योंकि दुबहर के बारा पचे जो sun होता है sun rays directly हमारे सर के उपर होती है जिसकी बज़े से जो ड्रेड़ फॉर्मेशन का प्रोसीजर है वो पूरा complete नहीं हो पाता है फिर बात आती है कि 60 डिग्री सेल्सियस जो है इसकी value हमको Fahrenheit स्केल पे कितनी मिलेगी तो 140 डिग डिग्री फारनाइट 76 डिग्री फारनाइट या 120 डिग्री फारनाइट यहां पर हमारा correct option हो जाएगा option number a यानि कि 140 डिग्री फारनाइट देखिए आपको मैं formula बता देती हूं कैसे निकाला जाता है यहां पर हो जाएगा c upon 5 equals to f minus 32 upon 9 तो इस तरह से अगर आप इसको calculate करें यह तो यह निकल आएगा फिर आगे देखते हैं आप इमें बताना है which of the following uranium isotopes is used in nuclear power plants to produce electricity आपको पता है nuclear power plants से भी electricity हमें मिलते हैं तो वो कौन सा uranium का isotope है जिसको यूज किया जाता है इसमें तो इसका answer हो जाएगा हमारा correct option number D यानि कि uranium U-235 ठीक है uranium 235 का use होता है आगे बढ़ते हैं हमें फिर से बताना है कौन सा करेक्ली मार्च नहीं है लेक्सिको ग्राफी में कहा गया है collection of dictionaries entomology study of insects हो जाएगा तो हमने देख लिया कि entomology की बात की गई है study of insects की iconography में study of statues और painting की बात की गई है और pedology में study of mountains यहाँ पर हमको incorrect बताना है तो जो incorrect हो जाएगा option number D क्योंकि जो pedology है इसका सब्मन study of soil से होता है और study of mountains आता है औरोलोजी के अंतरगत राइट औरोलोजी हो जाएगा study of mountains फिर से हम next question देखते है और इसमें हमको incorrect बताना है एक बार फिर तो ginger कहा गया है एक stem होता है potato जो है यह tuber होता है garlic bulb हो जाएगा और उसके बाद कहा गया है कि जो jimikand होता है यह corn हो जाएगा तो हमें incorrect यहाँ पर बताना है option जो हमारा incorrect है वो हो जाएगा option number a यानि कि जो ginger है यह scund न होकर sorry तना न होकर क्या हो जाएगा प्रकद यानि rhizome हो जाएगा ginger एक rhizome है आगे बढ़ते हैं फिर question है कि हमारे brain का कौन सा part है जिसको जो message collecting center कहा जाता है जिसको यानि कि जो संदेशों को इतकत्रत करता है थालमस हाइपो थालमस cerebrum या medulla तो वो होता है cerebrum option c correct हो जाएगा इसमें बात की गई है वो कौन सा enzyme है जो helpful नहीं है in the digestion of protein तो chymotrypsin, trypsin, lipase या pepsin तो यहाँ पर हमारा जो correct हो जाएगा वो हो जाएगा option पर c यानि की lipase ठीक है यह correctly match नहीं है यह correct नहीं है because it is not helpful in the digestion of protein बाकि यह सब protein के digestion में helpful है फिर आता है second largest gland पूछा गया है human body का last test में हमने cover किया था largest कौन सा है gland largest पूछा था part body का तो यहाँ पर largest gland पूछा गया है वो भी second largest तो second largest हो जाएगा हमारा pancreas option D हो जाएगा हमारा second largest राइट फिर हमें बताना है इसमें से कौन सा correct नहीं है तो जो silk है produce की जाती है spiders के द्वारा उसको gozamer silk कहा जाता है only female mosquitoes suck blood the plants growing on the rock are called stony fits or the edible part of the turmeric plant को rhizome कहा जाता है तो जो correct नहीं है वो option हो जाएगा हमारा option बिल C ठीक है यह गलत है क्योंकि the plants growing on the rocks are called lithophytes यानि कि चटान पर जो उपने वाले plants होते हैं उनको shallow dwebd कहा जाता है ठीक है shallow dwebd यानि कि lithophytes बाकि सारे points सही है इनको देख लीचेगा आके बात की गई है कि इन में से कौन सा vitamin है जिसकी कमी से pellagra रोग होता है pellagra disease तो vitamin b3, b6, a या c तो जिसकी कमी से होता है वो है b3, vitamin b3 option a correct हो जाएगा और बाकि जिनकी कमी से क्या-क्या कौन-कौन diseases होते है तो b6 की जो vitamin b6 है इसकी कमी से जो disease होता है वो होता है anemia basically और skin diseases भी होते है और a से हो जाएगा night blindness और और zero ophthalmia और c से क्या हो जाएगा scurvy disease छीख है फिर कहा गया है कि milk is not a source of which of the following nutrients तो milk में वो कौन सा nutrient है जो नहीं पाया जाता है क्यालशियम तो बहुत पाया जाता है आपको पता है उसके बाद है protein then carbohydrates और vitamin c तो vitamin c basically उन चीज़ों में पाया जाता है जो खटी होती है और तो य राइट आगे देख लेते हैं अब कहा गया है global macro outlook 2021 जो रिपोर्ट है तो by how much has moody's investors service reduced India's growth rate in 2020 तो इस रिपोर्ट के हिसाब से moody's investors summit ने 2020 में भालत की विकासदर को घटा कर कितना कर दिया है तो यह कर दिया है धाई प्रतिशत ठीक है option b correct हो जाए देखिए अगर आप recently data देखेंगे तो यह बहुत ही और भी कम कर दी गई है ठीकि लेकिन इस summit में अगर आप बात करें इस global macro outlook 2021 रिपोर्ट की बात करें अगर इसमें इतनी की गई थी बाकि recently इंडिया की जो growth rate है उसको काफी ज़्याद recently भुवनेश्वर उडिशा में एक 24th बैठक का आयोजन किया गया था पूर्वी आंचलिक परिशत की 24th बैठक का याडि की Eastern Zonal Council की 24th बैठक का आयोजन किया गया था इसको चेर किस के दवारा किया गया था तो किस नहीं किया था इसको चेर किया गया था अमित शाह के दवारा option C correct हो जाएगा then फिर बात की गई है कि मत्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक में solar park लगाया गया है ठीक है और यह एक cluster है solar power plants का तो यह recently news में था options दिये हुए है उजयन इंडोर शाजापूर और उमरिया तो option हमारा correct हो जाएगा option number C शाजापूर ठीक है option C correct हो जाएगा यहाँ पर देखिए यहाँ पर हमारा solar park पूछा गया है तो शाजापूर हो जाएगा मत्य प्रदेश के ही रिवा में solar power plant भी खोला गया है जो नरीन स्टेखते हैं कहा गया है वह कौन सा स्टेट है जिसने अपने द्वारा जो उत्पादत प्रदूशक है उनकी मात्रा के आधार पर अपने स्टार रेटिंग प्रोग्राम को उद्ध्योगों के लिए लौंच करने वाला यह तीसरा राज्य बन गया है तो वह कौन सा हो देन अब कहा गया है इस question में कि recently badminton प्रतियोगिता जो होई थी योनुक्स डच जूनियर इंटरनाशनल 2020 इसमें under 19 जो महिला एकल वर्क में यानि कि under 19 विमन सिंगल क्याटेगरी के अंतरगत किन दो भार्तिय खिलाडियों को bronze medal यानि की कान से पतक मिला था तो वह कौन से यह दो भार्तिय खिलाडी वो थी option number C तस्नीम मीर और मांसी सिंग राइट फिर ICC women's G20 World Cup 2020 के बारे में हमको correct statement बताना है कहा गया है यह Australia में हुआ था और इसमें 10 women cricket teams ने participate किया था from different countries से आई थी है और इंडिया ने इसको जीता था Australia को defeat करकर तो आपको पता है इंडिया ने नहीं Australia ने इसको जीता था इंडिया को defeat करकर option हमारा correct हो जाएक option number B आने की पहला और दूसरा statement बिल्कुल सही है फिर बात की गई है कि GT sorry ET Global Business Conference 2020 की theme cooperation for creation sustainable development in a fragmented word थी तो इससे तो आपको यह पता चल गया इसकी theme क्या थी question है हमारा कि यह conference organized कहां पर की गई थी तो इस conference को organize किया गया था निव डेली में option C correct हो जाएगा आगे बढ़ते हैं कहा गया है recently कुरुकशेत्र district ओफ हर्याना में का एक village है जिसको अभिमन्यूपूर जिसका नाम कर दिया गया है ठीक है हर्याना की कुरुकशेत्र जिले में किस गाउं का नाम बदलकर अभी मन्यूपुर कर दिया गया है तो यह कौन सा गाउं है अमीन करनपुर दुर्गापुर या दुर्गपुर देखिए सिमिलर नाम ऐसे दे दिये जाए तो बहुत कंफ्यूजन हो जाता है इसलिए आपको पता होना चाहिए यहां पर करेक्ट आंसर है और अमीन चीक है फिर कहा गया है विमेन औन बोर्ट 2020 यह जो रिपोर्ट है इसके अनुसार इस अध्यान में विश्व में भारत का बारवा इस्थान तो इस अध्यान में पहला इस्थान कौन से देश का है तो इसे आपको दो न्यूजिलेंड और नीदलन में नॉर्वे की ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा देन आगे बढ़ते हैं अगले क्वेशन की तरफ इसमें बात की गई है कि करनाटक सरकार ने कोरोना वाइरस के प्रसार से बचने के लिए कौन सा अभ्यान शुरू किया है देखिए बहुत स के बाद आता है नमस्ते ओवर हांडशे देन नमस्ते कोवा करनाटका गो कोविट 19 गो तो इसने जो करनाटका सरकार ने लौंच की है वह नमस्ते ओवर हांडशेक ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा फिर अगला क्वेशन है कि भारतिये पारम पर एक ज्ञान प्रणालियों पर हुए अनुसंधान यानि कि इंडियन ट्रेडिशनल लॉलेच सिस्टम्स पर एक अनुसंधान हुआ और इसकी बैटक 18 मार्च को दिल्ली में आयोज़त की गई थी और इस बैटक की अध्यक्षता किस ने की थी हमको यह बताना है तो आप्शन दिये हुए हैं अमित शहा द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी आगे बढ़ते हैं हमें बताना है सस्टेनेबिलीटी इंडेक्स में इंडिया की क्या रंग थी तो इंडिया की जो रंक है सस्टेनेबिलीटी इंडेक्स में वह है ऑप्शन नंबर C 77th रंक है फिर बात की गई है COVID-19 के फैलने से र बस्तो में बनाई तो उन चार वस्तो में क्या शामिल हैं हैं सेनेटाइटर वनलाइटर एन नकाइन नाइन मास्क या बॉडी सूट तो इसमें क्या प्राइज 2019 अवार्ड दिया गया है फॉर इंडिया एंपाइर फॉर्स्ट वर्ड वॉर कल्चर राइटिंग्स इमिजेज और सॉंग्स इन नॉन फिक्शन क्या टेगी तो यह किसको दिया गया है यह दिया गया है शांतनु दास को आप्शन 20 ही हो जाएगा यह आपड आगे हाल ही में किस रसोड इंस्टिटीऊट के वेग्यानिकों के द्वारा डेवल्ड gua किया है तो ऑप्शन देख लेते हैं अगरकर सफिट में है लगनाव दिशक शिंस्टीट जो लगनाव में हे तमिलनार रसोड इंस्टीट या बीछ सा वर्कर इंस्टिटीट तो यहां उमा इसको आप निकाल लीचेगा, यहां पर मैं आपको correct answer बता देती हूं, option हो जाएगा, इसका correct option number B, one third, next है, a village having a population of thousand, requires 150 liters of water per head per day, it is a tank measuring, जो उसके measurements है, वो है 20 meters, 15 meters into 6 meters, तो the water of this tank will last for, तो इसका हमारा correct answer हो जाएगा, option number B, यानि की 3 दिन, फिर next दिया हुआ है, the length of a, जो rectangle है, इसको increase कर दिया जाता है, 60%, by what percent, would the width has to be decreased to maintain the same area, so the answer to this question is, option number A, 37.5%, फिर बात आती है, कि, a man is 18 years old, and his son is 2 into 2 years old, and when he was 3 into 2 years old, his son was, देखिए, यहाँ पर into नहीं हो गए, यहाँ पर x लिया हुआ है, तो इसको फिर से पढ़ लेते हैं, इस question को एक बार, कहा गया है, a man is 18x years old, and his son is 2x2 years old, when he was 3x2 years old, his son was x plus 4 years old, तो how old was he 5 years from now, देखिए, तो यहाँ पर हम correct answer देख लेते हैं, correct answer हो जाएगा हमारा option number C, यानि की 67 years old, right, फिर question है, the height of a right circular cylinder is 21 cm, ठीक है, and its curved service area is 9 to 4 square cm, तो volume बतानी है हमको यहाँ पर, option हमारा correct हो जाएगा, option number C, यानि की 3 to 3 4 cubic cm, आगे बढ़ते हैं, next question है, simple interest का, इसमें कहा गया है, the simple interest on a certain sum for 2 years is Rs. 120, और compound interest दिया हुआ है, 129, तो हमको rate of interest निकालना है, correct option हो जाएगा, option number B, यानि 15%, right, इसमें दिया हुआ है, की x is to 4, और y is to 5, दिया हुआ है, हमको x और y का ratio निकालना है, तो correct answer जो हमारा यहां पर हो जाएगा, वो हो जाएगा, option number B, यानि 4 is to 5, आगे देखते हैं, कहा गया है, डबलू जब काम 25% of our work कर सकता है, इन 30 दिनों में, x कर सकता है, 1 4th of the work in 10 days, y कर सकता है, 40% of the work in 40 days, और z कर सकता है, 1 3rd of the work in 13 days, तो who will complete the work first, तो सबसे पहले कौन करेगा काम, option हो जाएगा, हमारा d, z के दवारा, अगला question है, length of our rectangle is increased by 40%, and breath जो है, वो decrease होती है, 30% के दवारा, तो area में क्या change होगा rectangle के, तो यहाँ पर हमारा जो correct answer हो जाएगा, वो हो जाएगा, option number B, यानि 2% decrease होगा, ठीक है, फिर बात आती है, if the height of our equatorial triangle is 2, root 3 cm, और then हमें बताना है, area, in centimeter squares of the equilateral triangle, क्या answer होगा यहाँ पर, यह हो जाएगा, 4 root 3 option, C correct हो जाएगा, आगे देख लेते हैं, बात की गई है, कि low cost mechanical ventilator, rootर, ठीक है, यह rootर, इसको design किया गया था, IUST Pulvama के द्वारा, 26 April 2020 को, which IIT developed this ventilator, तो वो कौन से IIT था, IIT Hyderabad, Bombay, Kanpur या Indoor, तो correct answer हो जाएगा, IIT Bombay, option number B, आगे देख लेते हैं, अब हमें बताना है, इन में से कौन सा correct नहीं है, पहले में कहा गया है, कि रोंगाली बीहू harvest festival, असम का जो है, इसको celebrate किया जाता है, April में, Ministry of Tourism ने launch की है, एक web series, देखो अपना देश, और इंडिया ने receive किया है, 5 लाख rapid COVID-19 test kits from China, और डॉक्टर भीमरा, मेटकर की birth anniversary कब होती है, 24, April को, तो यहाँ पर हमारा correct option क्या हो जाएगा, option number D है, वो incorrect दिया हुआ है, क्योंकि भीमरा, मेटकर की जो birth anniversary है, यह 24, April को नहीं होती है, इसका answer में आपको नहीं बता रही हूँ कब होती है, इसको हम अरदी discuss कर चुके हैं, पहले के test में, तो इसका answer comment करकर बताईएगा, important question है और काफी easy भी है, next question देखते हैं हम, अगला question है हमारा, कि कौन सी important books है, जिनको recently release किया गया है, Ruskin Bond के दोरा, देखिए Ruskin Bond की जो भी books होती है, वो exam के point of view से important है, और दो books इन्होंने अभी release की है, तो वो कौन कौन सी है, पहली दिव ही है, hop on, दूसरी है, a song of India, valley of the dolls, या mind place, तो correct answer हमारा हो जाएगा, option number E, क्योंकि इसमें, hop on और song of India, a song of India ये दोनों ही recently released है, तो more than one of the above हो जाएगा, फिर बात आती है, कि इन में से कौन सा statement है, जो correct नहीं है, पहले में कहा गया है, कि हर्याना स्टेट गवर्मेंट ने लॉंच किया है, opti मित्र, एक help line है, जो 22 April को launch की थी, उसके बादे, देखिए, यहाँ पर यह opti मित्र है, और यह apt मित्र है, ठीक है, तो यह मितलब, confused मत होएगा, फिर है, चाइना का, फर्स मार्स एक्स्पोरेशन मिशिन, का नाम, 93 है, 93 है, साउधी अरेबिया ने अबॉलिश कर दिया है, flogging as a punishment, flogging क्या है, कोडे मारने की सिजा, उसके बाद एक गोवा पहला स्टेट बन गया है, to have zero COVID-19 state, in the, to be the zero COVID-19 state in the country, तो यहाँ पर not correct पूछा गया है हम से, तो not correct हो जाएगा, option number A, देखिए, अभी अगर आपको पता है, तो यहाँ पर यह भी गलत है, क्योंकि गोवा ऐसा state नहीं है, गोवा में भी बीच में ऐसा हुआ था, कि zero हो गये थे COVID-19 की cases, लेकिन फिर से, काफी जादा cases वहाँ पर भी देखने को मिले, तो कई जैसे न्यूजिलेंड ने भी बीच में celebrate कर लिया था, कि उनके हाँ COVID-19 का खटम हो गया है, उन्होंने विक्ट्री पा ली है COVID-19 पर, लेकिन फिर से वहाँ पर, एक लेहर COVID-19 की देखने को मिलती है, तो same case गुआ के साथ रहा, इसलिए हम यहाँ पर जो correct answer मानेंगे, वो more than one हो जाएगा, यहाँ पर correct answer हो जाएगा हमारा option number E, right, option E correct हो जाएगा यहाँ पर, देखे तो हमने देख लिया कि D जो है वो statement incorrect हो गया है, ए भी incorrect हो गया क्योंकि यह optimator पर जो सही कर लिए यह आप तो मित्र ही होगा, यह optimator लिग गया है, आप तो मित्र जो है, यह help line स्टार्ट की गई है करनाट का government के दुवारा ना की हर्याना के दुवारा, option E correct है, यहाँ पर हमने देख लिया, फिर हम बढ़ते हैं, word autism awareness day, जिसकी theme क्या थी, the transition of adulthood, यह किस दिन celebrate किया जाता है, तो word autism day को celebrate किया जाता है, second April को, option हमारा correct हो जाएगा, option number A, ठीक है, next question है, कि IAS और IPS, सही जो भी केंदरी सिविल सेवा के अधिकारियों को प्रत्रिने सित्व करने वाले, संगों ने, कोरोना वाइस से लड़ने के लिए, एक पहल की शुरुवात की है, देखिए यह पहल काफी important है, Civil Services Association Reach to Support in Natural Disasters, ठीक है, तो Civil Services Association Reach to Support in Natural Disasters, किसका फुल फॉर्म है, करुना का, फिर आगे बढ़ते हैं, बाट की गई है, कि इन में से किसे, पहली बार, 5 एप्रिल 2020 को, संयुक्त राष्ट के द्वारा, यह दिवस मनाया गया था, तो वो कौन सा दिवस हो जाएगा यहाँ पर, option हमारा क्या होगा, पहला दिया हुआ है National Maritime Day, दूसरा दिया हुआ है International Day of Conscience, फिर है International Health Day, और National Curiosity Day, तो correct answer हो जाएगा, option नमबर हमारा B, यानि कि अंतर राष्ट्री एं अंतर श्चेतना दिवस, International Day of Conscience, B, option correct हो जाएगा, फिर आता है, इन विच स्टेट, इस दे फिर्स्ट रिमोट हेल्थ मॉनिटरिंग सिस्टम इन इंडिया स्टाबलिश्ट बाई एम्स, अलोंग विद भेल, तो कहां स्टाबलिश किया गया है, उत्तराखंड, उत्तरप्रदेश, मध्यप्रदेश या असम, तो इसको उत्तराखंड के रिशिकेश में स्टाबलिश किया गया है, option A correct हो जाएगा, फिर बात आती है, कि recently which state started a mobile app called UNAN, मेरा mobile, मेरा विद्ध्याल है, under the upgrade भिहार program for students, from 6th to 12th standards studying in the government schools, तो यह किया गया है, भिहार सरकार के द्वारा, option B correct हो जाएगा, इसका answer option में ही, question में ही था, तो easy question था है हमारे लिए, फिर हम आगे देखते हैं, Economic Advisory Council Meeting of 15th Finance Commission, was held online between 23rd and 24th April 2020, इसको precise किसके द्वारा किया गया था, इसके अध्यक्षिता किसके द्वारा की गयी थी, N.K. Singh के द्वारा, N.K. Singh कौन है, 15th Finance Commission के Chairman, फिर बात आती है, कि Who has won the William E. Colby Award for the book, Midnight in the Chernobyl, The Untold Story of the World's Greatest Nuclear Disaster, देखिए, Chernobyl disaster के बारे में आपने पढ़ा होगा, यह कौन से एयर में हुआ था, और कौन से कंट्री में हुआ था, इसको comment करकर बताईएगा, important question है, यह कई बार exams में आ चुका है, तो हम options देख लेते हैं पहले हैं आपर, Adam Hingen's Bottom, Adam Smith, Pulela Gopichant और Rafiq Sakarya, तो देखिए, options हम कई सारे हैं पर eliminate कर सकते हैं, correct answer हमारा हो जाएगा, option A यानि Adam Hingen's Bottom, option A correct हो जाएगा, फिर आता है, which anniversary of Earth Day was celebrated on 22nd April every year, with the main objective of exhibiting everyone's participation towards environmental protection, तो ये 50th anniversary थी, option C correct हो जाएगा, then, which country has been named as the word book capital 2020 at the word bank and copyright day celebrated by UNESCO on 23rd April, तो Kuala Lampur, Singapore, New Delhi या, Paris, तो यहाँ पर हमारा जो correct answer हो जाएगा, वो हो जाएगा, Kuala Lampur, option number A, then, 120th question पर आते हैं, word intellectual property day 2020, with its main theme, innovate for green future, ये किस दिन celebrate किया जाता है, 22 April, 24 April, 26 April या, 28 April, तो 26 April को किया जाता है, ये option C correct हो जाएगा, then, United States President जो है, Donald Trump, has named the senior Indian American diplomat, as the next U.S. Ambassador, to the Organization for Economic Cooperation and Development, OECD का, next ambassador जो है, किया है, तो वो कौन से Indian है, Manisha Singh, Tarun Majaj, Ajay Tirke, या Nisha Singh, तो correct option हो जाएगा, हमारा Manisha Singh, option number A, फिर आता है, Economic Survey of India ने पब्लिश किया है, इस पब्लिश्ट, Economic Survey of India जो है, पब्लिश किया जाता है, Annually किसके द्वारा, World Bank के द्वारा, बिल्कुल भी नहीं, Reserve Bank के द्वारा, बिल्कुल भी नहीं, Neeti I.O, उसके बाद Ministry of Finance के द्वारा, तो किसके द्वारा किया जाता है, भारत सरकार के वित्मंत्राले के द्वारा, यानि कि option D.Colrect हो जाएगा, फिर बात आती है, कि under which section of the RBI Act, the government has the power, to consult with the RBI Governor, in public interest, यानि कि, सरकार को जनहत में, RBI Governor के साथ परामर्ष करने का अधिकार, कौन सी section में दिया हुआ, यह दिया हुआ है section 7 में, option यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, राइट, फिर है, कि इन में से, किसको include नहीं किया जाता है, capital account में, balance of payments के, यानि कि, भुक्तान संतोलन के जो पूझी खाते में, इस में से, किसको शामिल नहीं किया जाता है, तो वो हो जाएगा, हमारा पहले option देख लेते हैं, फिर मैं आपको बताती हूँ, तो पहला है, foreign direct investment, NRI deposits, import of services, banking capital, तो correct हो जाएगा, option C, import of services, फिर question है, what is a maharajah bond, maharajah bond क्या है, dollar dominated bonds, bonds of euro dominations, bonds of rupee dominations, तो ये rupee dominations, सही होंगे, ठीक है, rupee dominated bond होंगे, तो correct answer हमारा C हो जाएगा, फिर question है, कि इन में से कौन सा bank है, जिसको include नहीं किया गया है, to bid to fail, ठीक है, तो वो कौन सा bank है, फिर सारे देख लेते हैं, ICICI है, State Bank of India है, और HDFC है, Bank of India, to bid to fail की क्यातेगिरी में, नहीं आता है, right, फिर है, living organisms are uniformly distributed throughout the biosphere, तो not correct में पहलाई statement आप समझ कहे होंगे, यह गलत हो जाएगा, क्योंकि uniformly distributed नहीं है, पूरे biosphere में, कहीं पर उनकी संख्या जादा है, कहीं पर कम है, तो यह तो समझ ही गया होंगे, easy बात है, बाकी जो सही होंगे इसके अलावा, या more than one भी हो सकता है, इसलिए में सारे options देखने होंगे, tundra is devoid of trees, बिलकुल सही बात है, फिर no two species have identical nicke, यह भी बिलकुल सही बात है, nicke हर जीव का एक specific होता है, उसके बात ecosystems are capable of maintaining their state of equilibrium, यह भी बिलकुल सही है, तो सिर्फ हमारा यहाँ पर a option correct हो जाएगा, आगे दिया हुआ है, succession causes the increase in number of nicke, food web complexity, या increased diversity, तो यहाँ पर पहला और तीसरा हो जाएगा, option d correct हो जाएगा, next question है, किस year में, जो UN महासभा है, यानि की United Nations General Assembly है, इसने रेकिस्तान का वर्ष खोशित किया था, यानि की year of deserts and desertification खोशित किया था, किस year को, तो वो कौन सा year था जिसको declare किया गया था, international year of deserts and desertification by United Nations General Assembly, तो वो year है हमारा option number d, यानि की 2006 को खोशित किया गया था, फिर प्रशन आता है, from which source we get the information about the establishment of Tughlaq power in North Bihar region, तो वो कौन सा source है, muffin, manikbul, asafia, सिरते फिरोज शाही, दाते फिरोज शाही, तो यहां हमारा option है, वो correct हो जाएगा E, राइट, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रेशन है, इस question में बात की गई है, कि वो कौन सा सूबेदार था, बिहार का जिसने revolt किया था, during the time of Ibrahim Khan Lodhi, यानि कि Ibrahim Khan Lodhi की समय में, बिहार के किस सूबेदार ने विद्रू हो किया था, तो वो दर्या खान नोहानी, बहार खान, आगे बढ़ते हैं, कहा गया है वो कौन सा शासक था, जिसने बंगाल में अमीन बंगला नामक अधिकारी की न्योक्ति की थी, तो आप्शन से नुस्रच्छा, मौम्मद शा, फरीद खान या बहार खान, तो प्रेक्ट हो जाएगा फरीद खान, आप्शन C, तो आप्शन्स दिये हुए हैं, तारीखे दाउदी, शेर्शा, जहंगीर नामा, या बाबर नामा, तो यह हमें मलता है, तारीखे दाउदी से ओप्शन एक औरेक्ट हो जाएगा, इस क्वेशन में कहा गया है, कि इन में से कौन सा क्याम्पेन था, शेर्शा, सूरी का, जो उसका अंतिम विजय अभियान था, यानि कि लास्ट कॉन क्वेस्ट था, तो मालवा, रायसेन, राजस्थान या कलिंजर, यह हम अल्रड़ी क्वेशन देख चुके हैं, इसका अंसर आपको अभी तक आ गया होगा, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका कालिंजर, फिर क्वेस्टन है, कि इन में से कहां पर, शेर्शा, सूरी का, मगबरा बना हुआ है, तो हाजी, पुर, सासा, राम, मानेर, या, पुर्णिया, ओप्शन, बी करेक्ट हो जाएगा, सासा, राम, नेक्स्ट क्वेस्टन है, कि 1564 में, अकबर के शासनकाल में, किस अमीर ने बिहार को, इंडिपेंडेंडेंट खोशत कर दिया था, तो वो कौन सा था, पहला है सुलेमान कर्रानी, फिर दाउत खान, हसन खान या, बर्हा खान, ओप्शन हो जाएगा, पहलास कड़के, चूनार के, चिंसुरा के, या हाजीपुर के, तो वो चूनार के थे, ओप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, आगे क्वेशन दिया हुआ है, कि अकबर ने किसे हरा कर, हाजीपुर के दुर्पर अधिकार किया था, तो अकबर कॉनकर्ड टू गें, कंट्रोल ओवर दे, फोर्ट ओफ हाजीपुर, तो वो कौन था, दाउद खान, कुतुप खान, पुर्टगाल सेना को, या मुनीम खान, तो आंसर हो जाएगा, दाउद खान ओप्शन एकरेक्ट, फिर बात आती है, कि during which of the following period, मुगल कंट्रोल was established over छोटा नागपुर, तो छोटा नागपुर पर मुगल कंट्रोल किसके समय पर हुआ था, जहांगीर, औरंग्स एब, शाह जहां या शाह आलंग दुविती है, तो औरंग्स एब शाहां या शाहां आलंग्स दूती है, तो वो कौन थे इनके grandson जिसको इन्हों ने सूबेदार बिहार का नियुक्त किया था, 1702 में, परवेज अजीम शाहरो किया मुबारस, तो correct answer हो जाएगा, अजीम, option B, फिर 141st question में आ गये हैं हम, कहा गया है, कि first मुगल emperor to be crowned in बिहार, तो वो कौन सा पहला मुगल समराच था, जिसका राज्याबिशेक बिहार में हुआ था, जहांदार शाह, रफियो दुमित, फरुक सियर, या शाह जहां, second, तो वो था फरुक सियर, ठीक है, option C, correct हो जाएगा, फिर बात आती है, कि who became the first नायब नजीम ओफ बिहार, यानि कि बिहार का पहला नायब नाजीम, वो कौन बना था, options देख लेते हैं, सरफराज खान, अलिवर्दी खान, मुस्तफा खान, जैनुदीन, हाबत, या हैबत, तो correct answer यहां पर हमारा हो जाएगा, अलिवर्दी खान, option B, then, आगे बढ़ते हैं, पूछा गया है, 1756 में, शौकर जंग और सिराजुद्दीन, ओला के बीच में, जो battle हुई थी, ये कहां पर हुई थी, काटिहार, मुंगे, बकसर या, पुर्णिया, तो ये battle हुई थी, option हमारा correct हो जाएगा, काटिहार, option A, then, हमें देखना है, इसमें से कौन सा correctly matched है, Congress Socialist Party, 1934, पतना High Court, 1916, छोटन अग्पुर, Tenancy Act, 1908, और कुंवर सिंग, डाइड इन 1958, तो जो correctly matched हो जाएगा, वो हो जाएगा, हमारा option number E, ठीक है, देखें, यहां पर यह चारों ही, बिल्कुल साई है, इसलिए, इसका all of the above हो जाएगा, ठीक है, more than one of the above हो जाएगा, यानि की, तो इन सभी स्टेट्मेंट्स को ध्यान से देख ली जाएगा, अगर आपको नहीं पता है, तो यह ध्यान देख जेगा, यह सारे years correctly मैं आच नहीं, फिर आगे बढ़ते हैं, पूछा गया है, where are the metal stone age remains found in भिहार, यानि की, धातु प्रस्तर यूगीन अवशेष, कहां से मिलते हैं हमको भिहार में, छपरा, चरन, सोन, पुर्या, मनेर, तो option यहाँ पर हो जाएगा, option number E, इन सभी चगाओं से मिलते हैं, option E correct हो जाएगा, फिर बात आती है, कि, परवर्ती गुप्षास्कों के बारे में, जानकारी कहां से प्राप्त होती है, options दिये हुए है, अपसर, inscription गया का, देव बरनक, inscription आरा का, मंदर, inscription भागलपुर का और शाहपुर, तो यह हमें प्राप्त होता है, option number E, यहाँ पर एक बर फिर से correct हो जाएगा, then, नालंदा में अहावियार का पता किस ने लगाया था, तो नालंदा महावियार का पता, दयाराम सहानी, कनिंगम, मेकेंजी या वीलिर में से, किस के द्वारा लगाया गया था, कनिंगम के द्वारा, option B, फिर बात की गई है, कि वो कौन सा शासक था, जिसने आजीवकों के लिए, बराबर की पहाड़ीयों का निर्माड करवाया था, वो सॉरी, वो कौन सी डाइनस्टी थी, जिसके रूलर ने बौध मत, कुकुट्ट राम को, तीन बार नस्ट करने का प्रयास किया, तो कुकुट्ट राम को, तीन बार नस्ट करने का प्रयास, किसके द्वारा किया गया था, शुंग डाइनस्टी सात्माहन घोर या मौक्री तो यह हमारा शुंग हो चाहेगा option A correct then हम आते हैं last question पर last question में बात की गई है बिहार में सैने कभ्यान सबसे पहले किस सुल्टान ने चलाया था इसको चलाया गया था इसके साथ हमारा यह complete हुआ I hope आपने बहुत कुछ सीखा होगा और अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज इसको लाइक एंड शेयर कीचेगा और चानल को जरूर सब्सक्राइब कीचेगा थैंक्यू सो मच